हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि D&C के बाद में ब्लीडिंग होना ज़रूरी है या नहीं है, और अगर ब्लीडिंग होती है तो कितने दिन तक होती है, और अगर नहीं होती है तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है। इसी के बारे में वीडियो में विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। और अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और औरों के साथ ज़रूर शेयर करें। आए दिन मुझे इस टॉपिक पे कमेंट्स आते हैं कि मैडम हमने D&C करवाई, D&C होने के बाद में मेरे को इतने दिन से ब्लीडिंग हो रही है, कब बंद होगी, या फिर मेरी D&C हुई है। D&C का मतलब सर्जिकल एबॉर्शन या जिसको हम नॉर्मल लैंग्वेज में सफाई बोलते हैं कि मेरी सफाई हुई है पर मुझे एक बूंद भी ब्लीडिंग नहीं हुई, तो क्या ऐसा पॉसिबल है, मेरी सफाई अच्छे से हुई कि नहीं हुई। इस तरह के आ, सवाल बहुत सारे आते हैं। और नॉर्मल सी बात है, लेडीज़ों को बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं होता है तो वो कहीं ना कहीं इन चीज़ों को सर्च करती रहती है ताकि उनको अच्छे से नॉलेज मिल सके। तो हम बात करते हैं कि आ, कोई भी महिला D&C कब करवाती है, जब या तो उसका आ, दवाई लेकर के केस बिगड़ गया या रिटर्न प्रोडक्ट बच गया या पेशेंट ने जो फ्रेश केस था उसी में D&C करवाना चाहा, उनने सोचा कि मैं दवाइयों के चक्कर में नहीं पड़ती हूँ और आ, मेरा तो केस एक ही बार में मुझे क्लियर करना है, बार बार मैं हॉस्पिटल के विजिट नहीं कर सकती हूँ या मेरे पास टाइम नहीं है, इस तरह के बहुत सारे कारण रहते हैं, तब महिला सर्जिकल एबॉर्शन या फिर आ, सफाई करवा लेती है। तो सफाई में आपको बहुत सारे बेनिफिट भी रहते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा पेन नहीं होता है, बहुत दिनों तक पीरियड नहीं आते, कुछ टुकड़े अंदर रहने के चांसेस नहीं रहते जिसके कारण इन्फेक्शन नहीं फैलता है और आपका जो केस है वो एक ही दिन में क्लियर हो जाता है, क्योंकि जो भी अंदर में मटेरियल रहता है डॉक्टर खुद साफ करते हैं तो पूरा ही क्लीन कर देते हैं D&C के दौरान, यानी कि सफाई के दौरान। तो हम बात करते हैं कि D&C के बाद में ब्लीडिंग होती है तो कितने दिन तक होती है और कितनी मात्रा में ब्लीडिंग होना नॉर्मल है, क्योंकि पेशेंट को आ, कई सारे पेशेंट ऐसे रहते हैं जिनकी D&C अच्छे से नहीं होती है तो उनको बहुत हेवी फ्लो रहता है, बड़े बड़े क्लोट्स पास होते हैं। तो हम कैसे का आइडिया लगा सकते हैं कि हमारी जो ब्लीडिंग है वो नॉर्मल है। तो D&C के बाद में जब पेशेंट घर जाता है, डॉक्टर उसको पेड लगा के भेजते, तो उसके बाद जब वो घर जाता है तो वो एक सैनिटरी पैड भी गंदा नहीं होता है अगर अच्छे से आपकी D&C हो गई तो। और चार से पाँच दिन तक नॉर्मल स्पोर्टिंग जैसा या मान के चलिए दो से तीन एम एल या पाँच एम एल तक ब्लड आना नॉर्मल है, मतलब आधा पेट भर जाना नॉर्मल है। अगर इससे ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है आपको D&C के बाद भी हर आ, मतलब चार छः घंटे में पेट चेंज करना पड़ रहा है तो फिर ये नॉर्मल नहीं है, ये कंडीशन आपकी एबनॉर्मल है। ये यह दर्शा रही है कि आपकी D&C में भी कि अच्छे से नहीं हुई, कुछ पार्ट्स अंदर छूट गए हैं जिसके कारण आपको ब्लीडिंग हो रही है। तो पहला तो कैसा नॉर्मल एवरेज क्या होता है कि पूरे दिन में अगर आपको आधा पेड यूज़ हो रहा है तो ये नॉर्मल है। D&C के बाद में इतनी ब्लीडिंग अगर होती है तो उसको हम नॉर्मल मानते हैं। चार से पाँच दिन में ब्लीडिंग बंद हो जानी चाहिए। पर आप बहुत सारे लोग ऐसे भी कंप्लेंट करते हैं कि मैडम हमारी D&C हुई है, D&C होने के बाद में मुझे दिन में तीन से चार बार चेंज करना पड़ रहा है और बारीक बारीक से क्लोट भी पास हो रहे हैं और मेरी D&C हुए अभी दस दिन हो गए, पंद्रह दिन हो गए, बीस दिन हो गए, मेरी ब्लीडिंग नहीं रुक रही। तो ये आपके लिए अच्छा संकेत नहीं है। ऐसी कंडीशन में मैं आप लोगों को एक एडवाइस देना चाहूँगी कि आपने D&C करवा ली, ठीक है, अगर आपको कुछ और भी लक्षण दिख रहे हैं जैसे कि ब्लीडिंग के साथ में कुछ क्लोट पास होना, जमा जमा ब्लड निकलना, पेट का निचला हिस्सा जो रहता है या पेड़ू लोअर एब्डोमिनल में नाभि के आसपास के एरिया में आपको बहुत जम से पेट में दर्द होता है, जैसे अचानक से क्रैम्प्स आ रहे हैं, इसके बाद में कमर में भी दर्द है और बुखार भी आ रहा है, और दवाइयाँ लेते टाइम तो जितनी देर दवाइयों का असर रहता है उतनी देर तो आराम मिल जाता है, पर जैसे असर खत्म होता है फिर से चालू हो जाता है। तो ये लक्षण अच्छे नहीं है, ये इन्फेक्शन के लक्षण रहते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसी कोई प्रॉब्लम हो रही तो आपको ऐसी कंडीशन में दूसरे हॉस्पिटल में जाना है, अपना अल्ट्रासाउंड करवाना चाहिए और वो अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट आपको उस डॉक्टर से समझना चाहिए कि डॉक्टर साहब मेरी जो रिपोर्ट है इसमें क्या आ रहा है, या फिर आप दूसरे डॉक्टर को भी वो रिपोर्ट दिखा सकते हो जिसमें कि डॉक्टर आपको अच्छे से ये बता पाए रिपोर्ट देख करके कि हाँ आपकी D&C जो हुई है वो अच्छे से हुई कि नहीं हुई। मान लो अगर आपकी D&C अच्छे से नहीं हुई है और आ, अगर आप कोई भी डॉक्टर को रिपोर्ट दिखा रहे हो और वो डॉक्टर आपको अच्छे से नहीं समझा पा रहे, क्लियर नहीं कर पा रहे कि D&C अच्छे से हुई या नहीं हुई, तो मेरी भी ऑनलाइन कंसल्टेशन अवेलेबल है। अपॉइंटमेंट बुक करके आप लोग मुझे भी रिपोर्ट दिखा सकते हो कि मैडम मेरी रिपोर्ट में क्या आ रहा है, तो मैं रिपोर्ट देख करके बहुत अच्छे से आपको समझा सकती हूँ और फिर ये भी डिसाइड कर सकती हूँ कि आपको आगे क्या करना है। तो अगर हम आगे बात करें कि अगर आपने नया अल्ट्रासाउंड मीन सोनोग्राफी करवाया, उस सोनोग्राफी में अगर टुकड़े आते हैं D&C के बाद भी, तो फिर उसका यही सॉल्यूशन रहता है कि आप फिर से अपने डॉक्टर के पास में जाइए, उनको वो रिपोर्ट दिखाइए और डॉक्टर को बताइए कि जो क्लोट्स बचे हैं, मतलब डॉक्टर खुद रिपोर्ट देखेंगे तो उनको समझ में आएगा और आपको जो भी प्रॉब्लम हो रही वो आपको डॉक्टर को बताना चाहिए। डरने घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि कभी-कभी बहुत सारे लेडीज़ों की जो बच्चेदानी रहती है उसमें टुकड़े चिपके हुए रहते तो कई बार छूट जाते, वो कोई भी डॉक्टर जानबूझ के नहीं छोड़ता है। तो अगर आपके भी टुकड़े छूट गए, मीन्स रिटर्न प्रोडक्ट उसमें आ रहा है या फिर कुछ क्लोट्स बच गए हैं, ब्लड के क्लोट जमे हुए हैं, तो ऐसे में डॉक्टर दोबारा से आपकी D&C करके जो भी कचरा बचा है उसको क्लीन कर सकते हैं और जैसे ही आपके क्लोट्स क्लियर हो जाएंगे आपकी ब्लीडिंग भी रुक जाएगी। आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये समझा पाई हूँ कि D&C के बाद में कितनी ब्लीडिंग होना नॉर्मल है, कितनी ब्लीडिंग एबनॉर्मल मानते हैं और क्या लक्षण होने पे आपको क्या करना चाहिए, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी दे पाई हूँ। धन्यवाद।